नमस्ते दोस्तों, मैं पिंकी भौमिक आज आई हूँ एक ऐसे business का आइडिया लेके आप लोगों के सामने, जिससे आप घर बैठ के बहुत सारा मुनाफा कमा सकते हैं। ये है ऐसा एक business जो है जिस machine से आप chappal बना सकते हैं। आज मैं आप लोगों के सामने जो business के पूरा डिटेल्स देने के लिए आई हूँ वो है chappal बनाने का machine. कैसे आप chappal बनाएंगे ये सब आपको आज हम ये वीडियो का थ्रू में हम सब कुछ आपको आज बोलने के लिए आए हैं। तो जैसे कि दोस्तों, जो हम chappal बनाने का, chappal बनाने वाला जो machine के बारे में आज बोलने के लिए आए हैं, तो ऐसे chappal बनाने machine का बहुत सारा टाइप होता है। तो जैसे कि इसमें आता है एक मैनुअल machine आता है, फिर आपका ऑटोमेटिक हाइड्रोलिक machine आता है, फिर दस टन पंद्रह टन सब तरह का machine मिलता है। लेकिन आज आप लोगों के सामने हम जो machine के बारे में बोलने के लिए आए हैं वो है chappal का मैनुअल machine. बहुत ही कम पूंजी लगा के आप ये business कर सकते हैं। तो ये जो machine है chappal का, chappal का मैनुअल machine, इसका प्राइस है सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड, मतलब बीस हज़ार में आपका ये machine मिल जा रहा है। लेकिन मेरे सामने जो machine है ये तो सिर्फ solecuttingmachine है, लेकिन इसके साथ आपका टोटल सेटअप ही मिल, मिलेगा। जैसे कि solecuttingmachine तो है ही, इसके बाद आपका ग्राइंडर machine, फीता लगाने वाला जो स्टेप इंसर्टिंग machine, डाइस भी मिलेगा। और काम शुरू करने के लिए आपका पचास जोड़ा आपका chappal बनाने का मटेरियल्स भी machine के साथ ही आपका मिल जाएगा। सिर्फ बीस हज़ार में आपका पूरा सेटअप, मतलब chappal, एक chappal बनाने के लिए जो जो आपको सामान चाहिए सब कुछ बीस हज़ार में ही आपको मिल जा रहा है। तो दोस्तों, सिर्फ बीस हज़ार आप लगाइए machine के पीछे और आप महीना में बहुत सारा बहुत सारा आप इनकम कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों, जो कोई भी हम लोग business करते हैं, कितना हम उससे प्रॉफिट होगा ये सबसे बड़ी बात है। तो जैसे कि chappal बनान ये machine लेके आप महीना में कितना कमा सकते हैं वो हम अभी थोड़ा बोल दे रहे हैं। तो जो chappal है मार्केट में जो पचास रुपए में जो chappal बिकता है उसका आपका पूरा सोल स्ट्रैप लेके आपका खर्चा पड़ जाएगा बाईस रुपये, जो पचास रुपए में सेल होता है। और जो थोड़ा हाई क्वालिटी का है, जैसे कि मार्केट में एटी रुपीज़ या हंड्रेड रुपीज़ में सेल होता है, उस, उसमें आपका खर्चा पड़ जाएगा फोर्टी रुपीज़ से फोर्टी फाइव रुपीज़। तो एक जोड़ी chappal में आपका पंद्रह से बीस रुपये आपका प्रॉफिट रहेगा। और जैसे कि ये chappal ऐसा एक सामान है जो हम लोगों सब यूज़ करते हैं, सब जगह हम यूज़ करते हैं, घर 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 के अंदर फिर बाहर जहाँ भी जाए chappal बिना हम नहीं जा सकते। तो ये chappal, तो chappal सेल करना भी कोई बड़ी बात नहीं होगा और लाभ भी बहुत सारा है। तो महीना में अगर आप अच्छे तरह से सेल करेंगे तो बीस से पच्चीस हज़ार इस मैनुअल machine से आप कमा सकते हैं। तो, तो, तो दोस्तों, जैसे कि ये बीस हज़ार का मैनुअल machine लेके ही आप महीना में पच्चीस तीस हज़ार कमा सकते हैं। तो आप लोग सोचिए, अगर आप लोग ऑटोमेटिक या दस टन पंद्रह टन machine लीजिएगा तो महीना में कितना सारा मुनाफा आप लोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि इस अभी हम इस machine के बारे में बोल, तो दोस्तों अभी हम ये machine के पूरा डिटेल्स बोल, बो, तो दोस्तों अभी हम इस machine के डिटेल्स में आते हैं तो आप लोग देख ही पा रहे हैं कि इस machine का साइज़ कितना छोटा है और आपका जैसे कि एक 10 बाई 10 रूम में ही इस machine आपका आराम से हो जाएगा, काम कर सकते हैं। ऐसे कि आप घर का किसी भी कोने में रख के भी ये machine से आप काम कर सकते हैं। अगर आपका एक 10 बाई 10 रूम हो जाता है तो जैसे कि इस machine का टोटल सेटअप आप रख सकते हैं, प्लस आपका जो रॉ मटेरियल्स वगैरह होता है जैसे कि शीट, स्ट्रैप, ये भी रख सकते हैं और आपका बना हुआ जो प्रोडक्ट होता है वो भी आप साइड में रख सकते हैं। मतलब एक 10 बाई 10 रूम से ही आप रूम में ही आपका आसानी से हो जाएगा। और नेक्स्ट आप हम आते हैं इलेक्ट्रिसिटी, कितना आपका इलेक्ट्रिसिटी इसमें ज़रूरत है। जैसे कि मैनुअल machine में कोई इलेक्ट्रिसिटी का ज़रूरत नहीं होता है क्योंकि ये हैंड प्रेस machine है, लेकिन आपका जो ग्राइंडर machine है, chappal का जो साइड से फिनिशिंग होता है उसमें आपका थोड़ा इलेक्ट्रिसिटी का ज़रूरत हो, होता है। तो सिर्फ आपका ग्राइंडर machine चालू करने के लिए थोड़ा इलेक्ट्रिसिटी का ज़रूरत है और कोई machine चलाने के लिए इलेक्ट्रिसिटी का ज़रूरत नहीं होगा। तो जैसे कि दोस्तों machine का बारे में तो हम बोल ही दिए, लेकिन सबसे जो ज़रूरत है machine तो हम लोग एक बार ही, machine तो आप लोग एक बार ही लीजिएगा, लेकिन जो लाइफ टाइम आपका ज़रूरत है वो है रॉ मटेरियल्स। ये आप लोगों को कहाँ से मिलेगा, कितना, कितना प्राइस है, सब कुछ मैं आपको बोल दे रही हूँ। तो जैसे कि आपका रॉ मटेरियल शुरू में आता है शीट, जो rubber का शीट होता है उसका हम बात कर रहे हैं, उस सारा रॉ मटेरियल्स लाइफ टाइम हम आपको हम लोगों से इधर से मिल जाएगा। तो जैसे कि शीट होता है इसका आप साइज़ के ऊपर प्राइस है और आपका क्वालिटी का ऊपर भी प्राइस है। जैसे कि हम हमारा इधर से तीन सौ रुपये से शुरू करके हज़ार रुपये तक है शीट। बहुत सारा डिज़ाइन का होता है, प्लेन शीट, डिज़ाइन किया हुआ शीट, बहुत सारा शीट एक बार में हम लोगों के इधर से आपको मिल जाएगा। लाइफ टाइम हम लोग आपको दे पाएंगे। फिर आते हैं हम लोग स्ट्रैप, जो फीता वगैरह होता है, सब कुछ हम आपको हम लोगों इधर से मिल जाएगा। हर साइज का स्ट्रैप मिल जाएगा हम लोगों के इधर से ही। और तो जै, तो जैसे कि आप लोग ये machine, रॉ मटेरियल सब कुछ तो हम बोल ही दिए आप लोगों को। ये फिर आते हैं हम लोग machine का machine का गारंटी, वारंटी और सर्विसिंग के बारे में बोलने के लिए। जैसे कि machine का एक गारंटी वारंटी होता है, एक साल का गारंटी है, पाँच साल का वारंटी है machine का। एक साल में अब अगर आप लोगों का machine का कुछ हो जाता है, अगर ठीक नहीं होता है तो हम लोग एकदम आपको एक्सचेंज करके नया machine दे देंगे। और सर्विसिंग का जो बात है, फ़ोन करेंगे आप लोग, हमारा इधर से टेक्नीशियन आपका घर भेज देंगे। और आप लोग machine जो ले रहे सब कोई नया है, को किसी को नहीं आता है कि कैसे आप लोग एक chappal बनाए, तो इसके लिए टेंशन मत लीजिए। हमारा इधर से आपका घर टेक्नी आप machine लीजिएगा, उसका दूसरा दिन ही टेक्नीशियन भेज देंगे, जाके आपको प्रॉपर ट्रेनिंग दे के आएगा और आपका machine इंस्टॉल करके आए, आएगा। तो जैसे कि machine कैसे चलाना है या सर्विसिंग गारंटी वारंटी, इसके लिए आप लोग टेंशन मत लीजिए, सब कुछ हम लोग आपको हेल्प करके हेल्प कर देंगे।
तो दोस्तों ये machine तो दोस्तों ये machine का आ, कि ये machine तो दोस्तों ये machine लेके अगर आप लोग business करना चाहते हैं तो हम लोगों से कांटेक्ट कीजिए। देखिए स्क्रीन में दिया हुआ नंबर पे कॉल कीजिए और डिटेल्स में जानिए और डिटेल्स में जानिए। और हो सके तो एक बार हमारा कंपनी में आइए। हमारा कंपनी है Siliguri, Siliguri प्रॉपर टाउन में ही है, हैदरपाड़ा मार्केट कॉम्प्लेक्स के सामने है हम लोगों का ऑफिस। एक बार ज़रूर आइए और विजिट करके जाइए। जैसे कि हम तो बोल ही दिए machine मटेरियल सब कुछ हम लोगों के पास अवेलेबल है, तो ज़रूर एक बार ये वीडियो देख के कॉल कीजिए, नहीं तो आइए आप लोग हमारा ऑफिस में। तो दोस्तों आप कम पूंजी लगा के ये बड़ा मुनाफा वाला business कर, करना चाहते हैं तो ये machine आप लेके business शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अंत तक देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।